वेल्कम टू इंग्लिश बाबा चैनल आज हम क्लास 11 इंग्लिश स्नैपसट बुक से जो चैप्टर नमबर 4 है Albert Einstein at school उसके question answer करेंगे तो जल्दी से वीडियो को like कर दीजे और अगर पहली बार आए है चैनल पर तो subscribe कर दीजे आई होप आपने वीडियो like कर दिया है question number one है what do you understand of Einstein's nature from his conversation with his history teacher आपको क्या पता चलता है Einstein के nature के बारे में जब वो बात करता है अपने history teacher से जब वो बात करता है अपने mathematics teacher से और जो भी उसकी conversation हुई head teacher से तो यानि question को तीन पार्ट में हमसे पूछा गया है Einstein जो कि बचपन में ऐसे लगते थे आपने ज़ादा तर ये वाली photo देखी होगी सबसे पहले इसका answer देंगे और answer देने से पहले आपको ये समझा दूँ जो आइंस्टाइन थे उनकी teacher के साथ जड़ब होती रहती थी और teacher उनके साथ मतलब बार बार नहीं कहते रहे तुम मैं कुछ नहीं आता तुम पूरी class को भी डिस्टब करते हो खुद भी नहीं पढ देंगे तो सबसे पहले एक introduction डालेंगे क्या है introduction देखो इस तरीके से अगर आप exam में लिख्या होगे तो आपको 100% पूरे marks मिलेंगे it was clear that Einstein was not an ordinary child विलकुल ये वाली बात तो शुरुवात से ही clear थी कि वो कोई मामुली आम बच्चा नहीं था from the very beginning his traits were different शुरुवात से ही वो बच्चा अलग था and when he was finally admitted to school जब उन्हें finally school में डाला गया he always had clash with school system उन्हें हमेशा school के साथ उनके clash होते थे clash का मतलब है लडाई जगडा type है ना argument type अब देखो इस question को मैंने कैसे answer किया है सबसे पहले मैंने heading डाला understanding यहीं से उठाया question से understanding of Einstein nature of Einstein nature from his conversation with his history teacher मजा आ गया question में ही से ही answer उठाये ठीक है तो from the conversation between history teacher and Einstein जो conversation हुआ history teacher और जोड़ भी दी है हमें इसके marks भी मिलेंगे और हमें याद भी नहीं करनी पड़ी क्योंकि हमने कहां से उठायी है direct हमने उठायी है question में से we come to know that Einstein is honest and truthful हमें यहाँ पता चलता है Einstein इमानदार भी है और सच्चा भी है क्यों क्योंकि वो जूड़ नहीं बोलता है history teacher से वो मान लेता है यह वाली बात क्या कौन सी बात मान लेता है he admits the fact that he cannot learn the dates कि सर मुझे dates याद नहीं होती मैं याद नहीं कर सकता मैं रट्टा नहीं लगा सकता वो मान लेता है he expresses his thoughts without fear और जो भी उसके विचार होते हैं उन्हें वो बिना डरे अपनी teacher के सामने रख देता है कौन से विचार की सर date याद करने से क्या होगा thus his basic intelligence and logical reasoning are highlighted दो question क्या है question से भटकना मत question यह पूछ रहा था कि Einstein का nature बताओ conversation के base पे तो इस conversation के base पे हमें पता चलता है उसकी intelligence का जो कि बिलकुल logical उसे रट्टा लगाना आता नहीं है वो रट्टू तो होता नहीं है ठीक है वो reasoning वाली बात करता है logical बात करता है ठीक है और इमानदार है मान लेता है कि सार मुझे याद नहीं होता अब देखो दूसरा heading बिलकुल वैसा ही डालेंगे understanding of Einstein's nature from his conversation with his पूरा का पूरा वोई लेकिन इस बाद teacher बदल दिया mathematics teacher क्योंकि question में कहा गया था history teacher, maths teacher और head teacher his mathematics teacher had a high opinion of way उसके पूरे स्कूल में अगर कोई teacher उसे पसंद करता था या उसे कोई teacher पसंद था maths teacher तो maths teacher उसकी हमेशा तारीफ करते थे according to mathematics teacher Einstein had more knowledge than him और mathematics teacher का तो ये भी कहना था कि भाई साब भले से मैं Einstein का teacher हूँ लेकिन Einstein को मुझसे जागा आता है and soon Einstein would be able to teach his own teacher और वो यहां तक कह देते थे कि अगर Einstein थोड़ा time और यहां रुख गया तो वो तो मुझे ही उल्टा मुझे ही पढ़ा देगा मतलब Einstein जो कि एक बच्चा है वो अपने teacher को ही पढ़ा देगा इतनी अच्छी maths थी so from here we understand that Einstein was a genius boy तो हम से पूछा गया है on the basis of history हमने बता दिया on the basis of maths हमें क्या पता चलता है कि वो एक genius बच्चा था अब बात करेंगे last उसकी एक और पूछा गया इसमें understanding of Einstein nature from his conversation with his head teacher question को हमने बढ़ा किया है ठीक है when head teacher expelled expelled का मतलब होता है जब किसी को school से निकाल दिया जाता है Einstein from school जब उसे school से निकाला गया saying that यह कहकर he disturbs other student कि वो दूसरे students को disturb करता है and no teacher can teach while he is in the class तो head teacher ने क्या क्या भाई साब जब तुम class में होते हो ना केवल दूसरे बच्चों को disturb करते हो बलकि कोई भी teacher तुम्हारी वज़े से पढ़ा ही नहीं पाता Einstein didn't lose his temper लेकिन फिर भी Einstein ने आपा नहीं खोया lose his temper का मतलब है आज कल के बच्चों को जरासाब कुछ कह दो भाई साब जरासी देर में teacher की शिकायद कर देते हैं parents को बुला लाते हैं ये कहते हैं तुझे बाहर देख लूँगा ये वो फलाना लेकिन Einstein ने ऐसा कोई भी जवाब नहीं दिया he kept quiet विचारा चुप रहा he came out of the school without uttering a word और school से बाहर आ गया बिना कोई शब्द बोले so from this conversation we come to know इस conversation से हमें क्या पता चलता है that Einstein had self-control ठीक है अपना आपा नहीं खोता था वो किसी को गालिया नहीं निकाली उसने he was not at all impolite अब वो चाहता तो वो भी पलट के जवाब दे सकता था teacher को कि सर आप ऐसा क्यों कर रहे हो मैं फीस दे रहा हूँ आज कल के बच्चे क्या करता है तो क्या फीस नहीं दे रहा क्या मैं लेकिन उसने बिल्कुल बिचारी ने कोई जवाब नहीं दिया तो वो बिल्कुल इंपलाइट नहीं था रूड नहीं था पूरी तरह से पलाइट था और हमेशा अपने टीचर को रेस्पेक्टफुली कॉल करता था या उनका बहुत ज़ादा सम्मान वो करता था नेक्स्ट क्वेस्टिन अब यहाँ पर एक वर्ड आया है इसका मतलब क्या है कर्ब का मतलब होता है किसी चीज को डिमॉरिलाइज करना किसी चीज को पूरी तरह से कंट्रोल में रखना या उसे फ्लरिश ना होने देना जो स्कूल सिस्टम होते हैं वो अच्छे टैलेंट को दबा देते हैं क्योंकि स्कूल रट्टाफिकेशन पर जब वो देता है स्कूल में जो बच्चे रट्टा लागा के नंबर ले आते हैं स्कूल उन्हें तो प्रमोट करता है उन्हें प्राइस देता है उन्हें टॉपर कहता है लेकिन जो logical वाले बच्चे है Einstein की तरह वो हमेशा पीछे रह जाते हैं तो answer देंगे अब यार देखो class के अंदर 50 बच्चे हैं क्या 50 बच्चों का जो mind है एक जास है नहीं क्या बच्चा बच्चों की learning capacity एक जैसी है नहीं लेकिन school में क्या होता यही होता है लेकिन हर बच्चा अलग-अलग है ना हर बच्चे का समझने का तरीका अलग है two children born on same day दो बच्चे जो एक ही दिन पैदा हुए है एक ही टाइम पे पैदा हुए है और एक ही जगे पे पैदा हुए है cannot necessarily learn by the same teaching process जरूर नहीं है कि वो एक ही teaching process है समझ ले the school system curbs individual talents in following ways जो school system है इस तरह से अच्छे talent को दबा देता है कौन-कौन से तरीके हैं वो तरीके हैं अभी तक मेरे भाई इस वीडियो को लाइक नहीं है तो यार लाइक ठो तो please और अगर चैनल पर नए हो तो यार एक subscribe कर देना चलिए पहला तरीका है number one school systems are old and have not been updated for years आपने देखा होगा भाई सब 5 साल पहले भी वही इसले बस है अभी भी वही धर्रे पर चला है वही file बनवाई जा रही है बच्चों से जबकि teacher को पता है कि यह जो file है यह जो model है यह जो project है बच्चों ही summumya बनाती है या बच्चे खरीद खरीद के लाते हैं लेकिन वरए साब भी बनवा रहे है तो पहला system से यह school system does not pay attention on individual learning वो किसी बच्चे को specifically target नहीं करते, specific बच्चे पर ध्यान नहीं देते, वो तो बस group में पढ़ा रहे हैं, 50 बच्चों को पढ़ा दिया, 100 बच्चों को पढ़ा दिया, किसको कितना समिलना कोई मतलब नहीं है, इट discourages genius and originality, अगर कोई Einstein जैसा बच्चा है, तो उस बच्चे को हमेशा discourage किया जाता है, है न, इस system lays stress on facts and dates rather than ideas, जैसे तुम 9th class में थे, तुम तुम ने French Revolution पढ़ा, ये पढ़ा, तो तुम्हें रटा है जा रहा है, ये याद कर लो, Battle of Waterloo का भी याद हुआ, नेपोलियन का व ratification पर ध्यान देता है, इट ignores originality and creativity को ये इग्नोर करता है, इट promotes cramming, cramming क्या होता है, रटा लगाना, आपने देखा होगा, school में, last में, वो वाले बच्चों को price दिया जाता है, जो रटा मार मार के बस number ले आते हैं, जिनने अंदर की knowledge कुछ नहीं है, बस ठीक है, तो cramming पर ध्यान देता है, it imposes so many rules at the name of discipline, आपने देखा होगा, discipline के नाम पर उल्टे सीधर rule लगा देते हैं, तीसरे period में toilet नहीं जाना, चौते में ये नहीं करना, क्यों वहीं toilet लगा है, तो आदमी जायेगा, नहीं क्या, है, रोग लेगा क्या, class में ही करते क्या, teachers like history teacher and head teachers thing, यह हाँ पर ये वाला जो 8th point है, ये आइंस्टाइन को ध्यान में रखे दिया है, history के teacher और head teacher जो थे, उन्हें ये लगता है, कि वो खुद perfect है, and do not provide any room for new policies, और वो कोई भी new policy, नया change आने देना नहीं चाहते, next, brilliant students like Einstein's are considered dull, जो brilliant students है, जो original ideas लेके आ रहे हैं, उन्हें तो बुद सारी कमिया है, ठीक है, last question देखेंगे, children telegram link जो है, हमने description में डाल दिया है, आप हमें telegram पर join कर सकते हैं, how do you distinguish between information gathering and insight formation, तो information gathering में और insight formation में क्या answer, देखो, information gathering क्या होता है, रटा लगाना बस, कोई चीज़ समझ में आए, ना आए, logic आए, ना आए, बस रखता, और insight formation क्या हो किसी चीज को समझ ना, फिर उसे मतलब अपलाई करना, तो देखो, information gathering and insight formation are two very different concepts, तो उनों अलग-अलग चीज़े हैं, information gathering is concerned with compilation of facts, भारत का बाजाद हुआ था, 1947 में, भारत का सम्विदान कब बना, 1950 में, कोई मतलब नहीं है, क्या होता है, freedom क्या होती है, constitution कोई मतलब, बस र information gathering है, बहुत रटा लगा, this information is already printed in several books and can easily be found with the help of these books, और we can google such facts or information, भार यह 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 चो तरीके हैं, अब कोई में पूछना चाहे, माहत्मा गांदी कब पैदा हुए थे, तो वो गूगल पर किया जा सकता है, कभी भी, कोई भी याद कर ले, या कितनी भी books में दिया गया है, ल information gathering है, वो कोई focus नहीं करता, किसी इनसान की ability को सुधारने में, या उसकी personality को सुधारने में, तो तुमारे हिसाब से यह point सही है, या गलत है, मेरे हिसाब से तो गलत है, हो ना क्या चाहिए, on the other hand, insight information is concerned with cause and effect relationship of phenomena, मतलब, जो insight information है, वो भी knowledge को gain करना है, लेकिन कैसे, कि वो कोई भी चीज हुई, तो क्यों हुई, उसका कारण क्या है, और अगर वो होगी, तो उसका effect क्या पढ़ेगा, जब कोई बच्चा logic के साथ यान करेगा, समझेगा, तो वो जो knowledge रहेगी, वो lifetime र learning, यह जो phenomenon है, कौन सा, insight वाला, insight information, यह logical काम करता है, logic पर ना कि learning पर रख्टे पर नहीं, insight information develops, all our personality को develop करता है, of a person, as it is threats on logical thinking, क्योंकि यह logical thinking पर ध्यान देता है, children, यह वाला जो last question है, इसका answer तुम्हें देना है, comment section में, who expelled Einstein from school, Einstein को इस school से किस ने निकाल दिया था, head teacher, math teacher, history teacher, या नौरा, so I hope कि मेरी ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी, वीडियो को like कर देना, channel को subscribe कर देना, देखते हैं कितने लोग, इस question का right answer देते हैं, मिलते हैं, अगले वीडियो में, bye, इसक को आपीजए है, हैं कितने मिलते हैं, आब मिलते हैं, इसकर देपल accuse क informالمipped को औरि puff को पूसude हैं, और में वाले शेलएंगते हैं, कo 1989 से में, काहिए जए से लaprèsарवी में